And welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कभी वन इकोसिस्टम की एक्सचेंज आ पाएगी, क्या कभी वन को फिएट में एक्सचेंज करेंगे, क्योंकि बड़ा सवाल है। कल हमने वन बियोज से रिलेटेड वीडियो बनाई थी जिसमें देखा था कि वन बियोज का जो टाई अप है वो कैंसिल हो गया है। कंपनी ने खुद अनाउंस किया है कि भाई अब हम थर्ड पार्टी जो थी जिन्होंने वन बियोज डेवलप किया था उन्होंने वो हमारे हिसाब से काम नहीं कर रहे, इसलिए हमने उनके साथ जो एग्रीमेंट था या जो भी जो भी बातें चल रही थी वो सब बंद कर दी हैं। अब वन बियोज को जो है यहाँ पर आ, कुछ नहीं होगा, फ़िलहाल के लिए इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। अगर किसी का पेमेंट फंसा हुआ है तो वो वापस मिलेगा, जो आगे पेमेंट करेंगे उनका वो अपने हिसाब से करें, क्योंकि अब वन इकोसिस्टम की कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। अगर हम बात करें वन बीटा की, तो वैसे भी वन बीटा में कोई खास प्रोडक्ट है नहीं, दो चार प्रोडक्ट हैं और वो भी जेल वगैरह हैं, तो ये अभी एक्टिव भी नहीं है, यहाँ पर लिंक क्लिकेबल नहीं है। वन फोर एक्स अभी पेंडिंग ही है। वन फाउंडेशन का, वन चैरिटी का कोई नाम यहाँ पर है नहीं। वन एकेडमी तो ऑलरेडी है ही, जिसमें ऑलरेडी प्री रिकॉर्डेड लेक्चर हैं। वन एकेडमी वन लाइफ आप यहाँ से एक्सेस कर कर सकते हैं, लेकिन डील सेकर जो है, डील सेकर कितना यूज़ होता है वो आप सभी जानते हैं। तो अब फाइनली जो ओवरऑल निष्कर्ष निकल कर आता है वो ये कि क्या भाई वन इकोसिस्टम का एक्सचेंज आएगा, कि क्या हम वन इकोसिस्टम को भी एक्सचेंज कर पाएंगे with other currency, with fiat currency, या किसी भी किसी भी किसी भी मीन्स के थ्रू हम क्या वन इकोसिस्टम के कॉइन को, OES टोकन को यूज़ कर पाएंगे। तो देखिए अभी तक का जो रिजल्ट है, एज सच जितने भी आउटकम्स निकल कर आ रहे हैं कंपनी की तरफ से, उन सभी का मुझे तो कोई पॉजिटिव सिग्नल यहाँ पर दिखाई नहीं देता। बाकी अगर कुछ कभी भी कोई भी इंफॉर्मेशन या हिंट्स हमें मिलेगा तो हम रेगुलर उसको अपडेट करेंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए तो अभी अभी आप ये मान के चलिए कि अभी चल रहा है सन 2023, अभी आने वाले दो साल तक मुझे ऐसा कुछ नज़र नहीं आता कि 2025 तक भी वन इकोसिस्टम का कोई एक्सचेंज या कोई कुछ मर्चेंट पूल जैसा कुछ होने वाला है। क्योंकि देखिए मर्चेंट पूल तो तब चलेगा ना जब डील से, अगर मर्चेंट पूल तब चलेगा जब मर्चेंट आएंगे। मर्चेंट कब आएंगे? जब उस कॉइन को या तो वन बियोज के होटल पॉइंट पर या वन फॉरेक्स में या फिर वन बीटा पे कहीं पर यूज़ हो। तो वन बियोज की तरफ से एक ग्रीन सिग्नल सा हमें दिखाई दे रहा था कि यहाँ पर ये यूज़ होना शुरू होगा, तो जो मर्चेंट है उनके पास बन इकट्ठा होगा, वो इस बन को फिर डील सेकर पर लाएंगे। लेकिन जब यहीं पर ये टाई अप ख़त्म हो गया तो यहाँ से डील सेकर पर नहीं आएगा। अब वन बीटा तो अभी लॉन्च ही नहीं हुआ, तो इसकी तो बात ही क्या करें, क्योंकि यहाँ पर प्रोडक्ट बाय करेंगे तो बन जाएगा, या फिर जिन्हें प्रोडक्ट बाय करने हैं वो बन को मर्चेंट से परचेज़ करेंगे। लेकिन जब यहाँ पर ये एक्टिव ही नहीं है तो यहाँ पर भी कोई यूज़ नहीं होने वाला। दूसरा ये कि वन फोर एक्स में केवल हम पैकेज परचेज़ कर सकते हैं, तो पैकेज परचेज़ करने के लिए हम वन प्लस फिएट में पेमेंट कर सकते हैं, ऐसा सुनने में आया। लेकिन अभी क्या रहेगा वो कोई बात नहीं है। लेकिन जैसे ही वन फोर एक्स आएगा तो वन फोर एक्स में आप वन के साथ ट्रेड नहीं कर सकते, वन से केवल एक फॉरेक्स ट्रेडिंग का सिग्नल का पैकेज बाय कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं, यानी कि इंडिकेटर बाय कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी वन का कोई एज सच यूज़ नहीं होने वाला। तो जब वन का यूज़ ही नहीं होगा तो फिर उसको आगे हम ट्रेड करने का या फिर एक्सचेंज करने का कोई आ, कोई चीज़ें देख ही नहीं सकते। तो यहाँ पर ओवरऑल अभी तक तो निकल कर यही आता है कि वन को आप किसी भी तरीके से फिएट में या फिर किसी दूसरी करेंसी में अभी फ़िलहाल एक्सचेंज नहीं कर सकते। और मुझे नहीं लगता कि आने वाले एक दो साल में भी ऐसा कुछ माहौल बनकर आएगा कि आप अपने बन को किसी फिएट में या किसी दूसरी करेंसी में या किसी प्रोडक्ट के साथ भी एक्सचेंज कर पाएंगे, क्योंकि डील सेकर पर भी ऐसा अभी हमें कोई सिग्नल देखने को नहीं मिलता। तो यही था वीडियो, आपको शायद कुछ आइडिया मिलेगा कि वन इकोसिस्टम या OES की एक्सचेंज आएगी या नहीं आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.